हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आप ही के चैनल ट्रेडर जोन में। आज हम बात करने वाले हैं Yes Bank के बारे में। आज इसका परफॉर्मेंस कैसा था और कल इसका परफॉर्मेंस कैसा हो सकता है, उसके बारे में सारी जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। फ्रेंड्स, आज भी एक डिसअपॉइंटिंग डे था Yes Bank के शेयर होल्डर्स के लिए। आज मार्केट में गिरावट देखने को मिली, निफ्टी में भी गिरावट थी और बैंक निफ्टी में भी गिरावट थी, जिसका असर Yes Bank पे भी देखने को मिला। फ्रेंड्स, कई दिनों से एक रेंज में चल रहा था और आज एक दस पैसे की और नीचे गिरावट देखने को मिली। और कितने दिन इसमें गिरावट का माहौल रहेगा और आगे चलकर इसका परफॉर्मेंस कैसा हो सकता है, उसके इसके बारे में हम एनालाइज करने की कोशिश करेंगे फ्रेंड्स। उससे पहले जो मेरे चैनल पे नए हैं और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि आपको इसी तरह की latest news और एनालिसिस मिल सके। चलिए फ्रेंड्स, पहले तो हम आज का परफॉर्मेंस देख लेते हैं। Yes Bank का कैसा परफॉर्मेंस था। जैसे कि आप देख सकते हैं, इसने क्लोजिंग दी है थर्टीन रुपीज़ फिफ्टी फाइव पैसे पर, और अगर हम परसेंटेज में बात करें तो zero point seven three percent की इसमें गिरावट देखने को मिली। एक रेंज में चल रहा था Yes Bank का एक उछाल देखने को मिला अराउंड बारह बजे के करीब। इसके बाद में एक गिरावट का माहौल देखने को मिला हमें। ये बैंक निफ्टी में भी उसका असर Yes Bank पे भी देखने को मिला फ्रेंड्स। ये ओपन हुआ था थर्टीन रुपीज सिक्सटी फाइव पैसे, ये हाई लगाया था थर्टीन रुपीज एटी पैसे और ये लो लगाया थर्टीन रुपीज फिफ्टी पैसे। चलिए हम एनएसई के वेबसाइट पे देख लेते हैं कि कैसा कारोबार था आज Yes Bank का। जैसे कि आप देख सकते हैं कि क्वांटिटी ट्रेडेड है सेवन करोड़ सेवेंटी लैक्स की, इसमें क्वांटिटी ट्रेड हुई है और डिलीवरी उठाई गई है three crore forty four lakhs sixty three thousand की इसमें डिलीवरी उठाई गई है। अगर हम परसेंटेज में बात करें तो forty four point seven six percent की इसमें डिलीवरी उठाई गई है फ्रेंड्स। काफी दिनों से लगभग फोर्टी प्लस परसेंटेज की इसमें डिलीवरी उठाई जा रही है। अगर हम बीएसई के वेबसाइट के बारे में बात करें तो ये इसमें क्वांटिटी ट्रेडेड है वन करोड़ फोर्टी लैक्स की इसमें क्वांटिटी ट्रेड हुई है, डिलीवरी उठाई गई है फिफ्टी टू लैक्स की इसमें डिलीवरी उठाई गई है फ्रेंड्स। इसमें भी thirty seven point two zero percent की डिलीवरी उठाई गई है, जो कि एक अच्छा इंडिकेशन है Yes Bank के शेयर होल्डर्स के लिए। अगर इसमें ज़्यादा परसेंटेज की डिलीवरी उठाई जाती है तो वो एक पॉजिटिव संकेत है कि इसमें तेजी आने की संभावना है फ्रेंड्स। अगर हम निफ्टी के बारे में बात करें तो निफ्टी में zero point four two percent की गिरावट देखने को मिली। ये क्लोज हुआ था fifteen thousand seven forty eight पे क्लोजिंग दिया है। इसमें भी आज गिरावट देखने को मिली। ये एक लाइफ टाइम हाई पर चल रहा है फ्रेंड्स, कभी भी इसमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। और अगर हम बैंक निफ्टी के बारे में बात करें तो 0.99% की गिरावट देखने को मिली। ये क्लोजिंग दिया था 35,010 पे क्लोजिंग दिया है। चलिए फ्रेंड्स, न्यूज देख लेते हैं क्या न्यूज निकल कर आई है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये मनी कंट्रोल की एक वेबसाइट से मैंने ये निकाला है। जैसा कि आप देख सकते हैं आज ही की न्यूज है ये, Yes Bank grows deposit and loan and is optimistic about future. तो ये मनी कंट्रोल की साइट से मैंने आपके लिए स्क्रीनशॉट निकाला है। इसमें डिपॉजिट और लोन बुक में ग्रोथ हुई है और फ्यूचर के बारे में ऑप्टिमिस्टिक है करके बता रहे हैं फ्रेंड्स, जो कि एक अच्छी न्यूज है Yes Bank के शेयर होल्डर्स के लिए। और जैसे कि आपको पता ही है कि Prashant Kumar ji highest rate of interest fix deposit पर दे रहे हैं और अब ज्यादा से ज्यादा कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर रहे हैं ताकि वो डिपॉजिट कर सके। अगर वो डिपॉजिट करेंगे तो वो एमएसएमईज को लोन के द्वारा देकर अपने बिजनेस को एक्सपैंड कर सकेंगे फ्रेंड्स।
ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन है कि Yes Bank में एक ट्रैक पर चल रहा है बिजनेस करके। अगर हम नेक्स्ट न्यूज़ के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता ही है कि गौतम थापर को अरेस्ट कर लिया गया है सीबीआई के द्वारा और जैसा कि आप देख सकते हैं CBI on Thursday carried out searches at six locations और उन पे इंक्वायरी हो रही है। जो फ्रॉड किया था उन्होंने two crore four hundred thirty five crore का जो फ्रॉड किया था उसके ऊपर उनके ऊपर चार्जेस लगाए गए हैं और छह डिफरेंट लोकेशन पे छापा मारा गया है पुलिस के द्वारा। अगर हम Yes Bank के बारे में बात करें तो 466 करोड़ का इन पे फ्रॉड है और यहाँ से एक रिकवरी होने की संभावना है फ्रेंड्स। अगर हम नेक्स्ट न्यूज के बारे में बात करें तो cabinet soon clear proposal for government guarantee to bad bank. तो यहाँ पे नेक्स्ट मंथ के बिगनिंग में आपको इसमें एक अप्रूवल मिलता हुआ दिख सकता है बैड बैंक के बैक बैड बैंक में और ये पीएसयू बैंक्स के लिए एक राहत है। जितने भी बैड लोन्स हैं वो बैड बैंक को ट्रांसफर कर सकते हैं। तो ये एक हेल्पिंग हैंड रहेगा गवर्नमेंट की तरफ से पीएसयू बैंक्स के लिए और प्राइवेट बैंक के लिए भी कुछ ना कुछ सोच कर गवर्नमेंट ने रखा होगा फ्रेंड्स। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि नेक्स्ट मंथ में इसके बारे में कुछ ना कुछ न्यूज़ निकल कर आएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं कि the union cabinet में soon clear a proposal to provide government guarantee to search issues by the National Asset Reconstruction Company NARCL as resolution of bad loans. तो बैड लोन्स के लिए ये NARCL करके ओपन किया जाएगा नेक्स्ट मंथ में। तो एक अच्छी बात है पीएसयू बैंक्स के लिए। और हमें एक नजर रखनी होगी कि प्राइवेट बैंक्स पे कुछ न्यूज निकल कर आती है। अगर निकल कर आती है तो सबसे बड़ा बेनिफिट Yes Bank को और Yes Bank के शेयर होल्डर्स को होगा। फ्रेंड्स, एक रिपोर्ट आपको बताना चाहता था। जैसे कि आप देख सकते हैं कि mutual fund May 2021 share holder and fund action in Yes Bank Limited. तो यहाँ पे आप जैसा कि देख सकते हैं कि मई के महीने में इसमें म्यूचुअल फंड कंपनीज की तरफ से ज्यादा से ज्यादा इसमें माल उठाया गया है, जो कि एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। और मुझे लगता है कि ये म्यूचुअल फंड कंपनीज की वजह से इसमें गिरावट देखने को मिल रही है। ये ऑपरेटर्स के बराबर होते हैं जो मार्केट का रुख कहीं भी मोड़ सकते हैं। तो म्यूचुअल कंपनीज के द्वारा माल उठाया जा रहा है और रिटेल इन्वेस्टर्स को डराकर उनके हाथ से माल खींचा जा रहा है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि मई में भी इस म्यूचुअल कंपनीज के द्वारा बड़े क्वांटिटी में माल उठाया जा रहा है फ्रेंड्स, और ये रिटेल इन्वेस्टर्स के हाथ से माल खींचा जा रहा है। तो जिसके पास भी Yes Bank का स्टॉक है, मैं सजेस्ट करूँगा कि वो होल्ड करके चले, जल्द से जल्द आपको तेजी देखने को मिलेगी। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि आज ही इसमें एक रिवर्सल देखने को मिल सकता है करके, क्योंकि विलियम परसेंटेज ओवरसोल्ड की जोन में एंटर कर चुका है, कभी भी रिवर्सल आने की संभावना है फ्रेंड्स। चलिए हम चार्ट पे बात कर लेते हैं कि कैसा परफॉर्मेंस था आज का और कल इसका परफॉर्मेंस कैसा हो सकता है। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं लगातार आपको कह रहा हूं कि ये एक रेंज में चल रहा है, तेरह रुपये पचास पैसे और चौदह रुपये के रेंज में चल रहा है कई दिनों से, और ये थर्टीन फिफ्टी का सपोर्ट ब्रेक नहीं कर पा रहा है फ्रेंड्स। तो मुझे लगता है कि यहाँ से एक रिवर्सल लेने की पूरी संभावना है, क्योंकि विलियम परसेंटेज ओवरसोल्ड की जोन में एंटर कर चुका है और और यहाँ से एक बड़ा रिवर्सल आ सकता है। अभी तो फ़िलहाल तमाम इंडिकेटर्स अभी नेगेटिव इंडिकेट कर रहे हैं वीवैप नेगेटिव इंडिकेट कर रहा है एमएसीडी नेगेटिव इंडिकेट कर रहा है आरएसआई भी नेगेटिव इंडिकेट कर रहा है, विलियम परसेंटेज ओवरसोल्ड की जोन में एंटर कर चुका है और यहाँ से एक रिवर्सल आने की पूरी संभावना है। अगर कल बैंक निफ्टी में गिरावट होती है तो इसमें भी गिरावट पाँच दस पैसे गिरावट देखने को मिल सकती है। अगर बैंक निफ्टी पॉजिटिव खुलता है और पॉजिटिव रहता है तो मुझे लगता है कि यहाँ से एक थर्टीन रुपीज सेवेंटी फाइव पैसे फोर्टीन रुपीज का टारगेट भी देखने को मिल सकता है। अगर डाउन साइड में बात करें तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जो कि थर्टीन रुपीज फोर्टी पैसे, थर्टीन रुपीज फोर्टी फाइव पैसे का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। मुझे नहीं लगता है कि यह इतना नीचे जाएगा, क्योंकि जैसा कि आपको बताया भी था कल कि ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ब्रेक नहीं कर पा रहा है। यहाँ से बायर्स हावी हो जा रहे हैं सेलर्स पे और जो नई एंट्री करना चाह रहे हैं, मुझे लगता है कि ये एक अच्छा लेवल है एंट्री करने के लिए। यहाँ से आपको एक रिवर्सल देखने को मिल सकता है और जो लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर चुके हैं, मैं सजेस्ट करूँगा कि वो होल्ड करके चलिए, आपको जरूर इसमें तेजी देखने को मिलेगी, क्योंकि जिस तरह के काम किए जा रहे हैं प्रशांत कुमार जी के द्वारा काफी प्रशंसनीय है और मुझे लगता है कि इसमें जल्द से जल्द आपको तेजी देखने को मिल सकती है। और आपको मैंने अपने वीडियो में बताया है कि ये लोन्स और डिपॉजिट के भी ग्रोथ हुई है और फ्यूचर ऑप्टिमिस्टिक है करके प्रशांत कुमार की तरफ से एक बयान आया है, जो कि एक पॉजिटिव संकेत है कि ये quarterly result last quarterly result से बेटर रहेंगे। कल के लिए हमारा टारगेट रहेगा अपसाइड पे फोर्टीन रुपीज का टारगेट रहेगा। अगर डाउन साइड जाता है तो यहाँ पे हमें डाउन साइड पे थर्टीन रुपीज फोर्टी फाइव पैसे, थर्टीन रुपीज फोर्टी पैसे भी देखने को मिल सकता है। फ्रेंड्स, ये तो मेरे व्यूज थे। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लेकर ही इन्वेस्ट कीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव दिखा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।